Hello Friends में मनोज आप देख रहे हैं Technical Monoz TV आज के इस वीडियो में आपको मुम्बई में चलने वाली लोकल ट्रेनों के बारे में कबड़ेट देने जा रहे हैं अगर आप भी इन ट्रेनों के चलने के इंतिजार कर रहे हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिये क्योंकि इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि ट्रेन कब से चलने वाली हैं इनका क्या टाइमिंग रहने वाला है वो यात्रा करने से पूर्व कौन-कौन से बाते हैं जिनको जानना ज़रूरी है जनकारी नहीं होने पर आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है क्या कुछ है इसके बारे में कंप्लीट जनकारी देने जा रहे हैं तो प्लीज इस वीडियो को सुरूरी से लाश्ट देखिए और चैनला पर नए है तो मेरे चैनला को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताक कि मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेसन आपको सबसे पहले मिले मेरे चैनल पर रेलेवे की सब भी अपडेट दिया थी और टिकट बोकिंग में होने वाली समस्याओं का समधान की आयता है अगर आपको भी टिकट बोकिंग में कोई समस्याओं आ रही हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कोरोना महमारी के वज़े से सभी लोकल ट्रेनों को बंद कर दिया गया था लेकिन ट्रेनों को चलाने के बढ़ती मांग को देखते हुए भारती रेलिवे ने कुछ गैडलाइन्स और नियोमों के तहत मुंबई की लोकल ट्रेनों को एक फरवरी से सभी के लिए चलाने जा रहा है ये ट्रेने दिन के तिन टाइम सिलोट में चलाई जाएंगी जिसमें सुबह 7 बह से 12 बज तक और साम 4 बह से 9 बज तक केवल आवश्यक कारे में लगे यात्रियों को यात्रा के उन्मति दी गई है जबकि आम जनता के लिए पहली ट्रेन सुबह 7 बह चलेगी और इसके बाद दोपर 12 बह से साम 4 बह तक चलने वाले ट्रेन में हम लोग यात्रा कर सकते हैं आम लोगों के लिए लाश्ट ट्रेन रात 9 बह चलेगी इन सबी ट्रेनों में आत्रा करने के लिए COVID-90 के लिए जारी किया गया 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 लैंस को फॉलो करना ज़रूरी होगा मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और सेयर करने मत बूलिएगा चले मिलते हैं किसे और नए वीडियो हम दब तक के लिए नमस्कार